उत्तर प्रदेश के सुल्तानपूर में एक लाख के इनामी मंगे श्यादव के एंकाउंटर को लेकर सियासत गर्म आ गई है इस एंकाउंटर को लेकर समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिले श्यादव ने सवाल उठाए जिस पर पलटवार मुख्यमंतर योगिया अधितिनास ने किया था इस बीच सुमवार को बहुजन समाज़ पार्टी प्रमुख मैवती ने बीजेपी और सपा दोनों पर ही हमला बोला है और दोनों ही पार्टीओं को चोर्च और मोसेरा भाई करार दिया है मैवती ने सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्सपर ट्वीट करते हुए कहा यूपी के सुल्तानपुर जिले में एनकाउंटर की घटना के बाद से बीजेपी और सपा में कानून व्यवस्था को लेकर आरोप प्रत्यारोप लगाए ज़ा रही है अपराथ, अपराधी और जाती के नाम पर जबर्दस्ती की राजुनीती की जा रही है जबके इस मामले में ये दोनों चोर-चोर मौसेरे भाई जैसे हैं बीजेपी की तरह सपा सरकार में भी तो कई गुना ज्यादा कानून व्यवस्था का बुरा हाल था दलितों, अन्य पिछडे वर्गों, गरीबों और व्यापारियों को सपा के गुन्डे, माफिया दिन दहाडे लूटते और मारते पीटते थे ये सब लोग भूले नहीं है उन्होंने कहा, उत्तर प्रिदेश में वास्तव में कानून द्वारा, कानून का राज, बस्पा के शासन में ही रहा जाती और धर्म के भेतभाव के बिना, लोगों को न्याय दिया गया कोई फर्जी एंकाउंटर भी नहीं हुआ मायवती ने लोगों को आगाह करते हुए कहा, कि बीजेपी और सपा के कानूनी राज के नाटक से सभी सजग रही महें अखिलेश यादव ने एंकाउंटर पर सवाल उठाते हुए कहा था, कि लगता है सुल्तानपूर की टेकेती में शामिल लोगों से सत्ता पक्ष का गहरा संपर्ख था इसलिए तो नकली एंकाउंटर से पहले मुख्य आरोपी से संपर्ख साथ कर सरेंडर करा दिया दरहसल उत्तरप्रदेश स्टीएफ ने 5 सितंबर को मंगेश यादव को एंकाउंटर में मार गिराया, उसके उपर एक लाख रुपे का इनाम खोशित था मंगेश यादव के उपर आरोप था कि उसने मेजर गंज इलाके में फरत जी सोनी जुएलर्स के यहां डेकेती डाली जिसमें उसके साथ चार और लोग शामिल थी ये डेकेती 28 अगस्त को डाली गई थी जिसमें 1.5 करोड की जुएलरी लूटी गई थी ये पूरी वारदात CCTV कैमरे में कैद हुई थी इस दौरान पुलिस ना रूपी मंगेश यादव को एंकाउंटर में धेर कर दिया और तीन अन्य डेकेतों के पैर में गोली लगी